सभी को Dr. Rajiv Ranjan का नमस्कार। दोस्तों, बहुत बार मरीज मुझसे पूछते हैं कि क्या मुझे autoimmune बीमारी है? सर, मेरा एएनए पॉजिटिव आ गया है तो क्या मुझे autoimmune की बीमारी है? autoimmune बीमारियां, autoimmune diseases एक टर्म है जिसमें 100 से भी ज़्यादा बीमारियां आती है और इसके कुछ स्पेशल लक्षण होते हैं, कुछ स्पेशल कैरेक्टर होते हैं जिसके कारण पता किया जाता है कि आपको autoimmune बीमारी हो रही है। क्योंकि इन बीमारियों का क्योर नहीं है, जड़ से ख़त्म नहीं किया जा सकता, इसको बस कुछ दवाइयों से कंट्रोल किया जा सकता है कि ताकि ये बीमारियां आपके बॉडी को डैमेज ना करें और आप स्वस्थ रहें। दोस्तों, इस video में मैं बताऊंगा कि क्या लक्षण होते हैं autoimmune बीमारियों के, कब आपको सोचना चाहिए कि आपको autoimmune बीमारी हो सकता है, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे आम डॉक्टर्स भी इस autoimmune बीमारी को पकड़ नहीं पाते हैं और सोच नहीं पाते हैं शुरुआती दौर में। तो ये लक्षण, ये सिम्टम्स आपको नज़रअंदाज नहीं करने चाहिए। अगर आपको लक्षण ये सब हो रहे हैं तो ज़रूर एक Rheumatologist से मिले जो कि autoimmune disease के एक्सपर्ट होते हैं। तो चलिए जानते हैं कि autoimmune disease क्या है। सबसे पहले जानते हैं क्या होती है autoimmune बीमारी। दोस्तों, उसके पहले आपको समझना चाहिए कि Immune system और Immunity क्या होती है। Immune system मतलब कहने का मतलब होता है कि हमारे बॉडी में मिलियंस ऑफ सेल्स होते हैं, बहुत सारे सेल्स होते हैं जो Immunity देते हैं। Immunity कहने का मतलब कि वो पहचानते हैं कि हमारे बॉडी का पार्ट्स कौन सा है और बाहर से आया हुआ बैक्टीरिया वायरस कौन सा है। कोई इन्फेक्शन आपको होता है जैसे वायरस का, बैक्टीरिया का, तो ये मिलियंस ऑफ सेल्स होते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं और उस बैक्टीरिया को, वायरस को मारते हैं और उसको बॉडी से निकाल देते हैं। तो ये हुआ Immune system और उसका नॉर्मल जो फंक्शन होता है उसको Immunity बोलते हैं। ये Immunity कम हो जाए तो आपको बार-बार इन्फेक्शन होते हैं। ये Immunity हाई हो जाए और एबनॉर्मल हो जाए या कुछ सेल्स उसमें एबनॉर्मल हो जाए आपके बॉडी के, तो ये पहचान नहीं पाते हैं कि बैक्टीरिया वायरस कौन सा है और आपके नॉर्मल बॉडी का स्ट्रक्चर कौन सा है, और फिर अपने आप को ही बीमारियां देने लगते हैं। अगर सिंपल भाषा में समझाऊं कि आप समझिए कि डिफेंस सिस्टम ऑफ इंडिया, जो हमारा डिफेंस सिस्टम है बहुत सारे सैनिकों से बना हुआ है। आर्मी है, नेवी है, एयरफोर्स है, तो ये सारे कैटेगरीज हैं। और वो उनका काम क्या होता है कि बाहर के देश का कोई भी टेररिस्ट या कुछ भी हमारे देश में अटैक ना कर पाए और हमारे देश को खराब ना कर पाए। वो उनको पहचानते हैं और उनको किल करते हैं।
अब इमेजिन करो कि हमारा डिफेंस सिस्टम, हमारी आर्मी अगर हमारे अगेंस्ट ही हो जाए देश के, तो वो कैसी सिचुएशन होगी, वो बहुत ही खतरनाक सिचुएशन होती है। तो यहाँ Immunity, हमारा Immune system जो हमें बचाना चाहिए, वो हमारे बॉडी के ऑर्गन को ही खराब करने लगे, तो वैसे कंडीशन को ऑटोइम्यून बीमारियां बोलते हैं और autoimmune diseases बोलते हैं। अब बात करते हैं कि क्या-क्या लक्षण होते हैं, कौन से शुरुआती लक्षण होते हैं, early symptoms of autoimmune disease, जो कि आपको इग्नोर नहीं करने चाहिए, जो कि आपको नज़रअंदाज नहीं करने चाहिए। पहला सिम्टम होता है fever. अगर आपको एक महीना से ज़्यादा बुखार आ रहा है तो इसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। और इसके साथ साथ अगर आप देखते हैं कि आपको थकान हो रही है, टायर्डनेस हो रही है, भूख कम हो जा रहा है, वजन कम होने लग रहा है, तो ये हो सकता है कि शुरुआती लक्षण हो autoimmune disease के। दूसरा और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट देखा जाता है कि जोड़ों में दर्द। अगर आपके जॉइंट में दर्द है, सूजन है, स्टीफनेस है, खासकर सुबह वाली स्टीफनेस, जब आप सो के उठते हैं तो सुबह सुबह आधे एक घंटे तक बॉडी में पेन और स्टीफनेस रहता है, तो इसे भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। तीसरा जो इंपॉर्टेंट सिम्टम है, हम बोलते हैं मसल पेन। अगर आपके बॉडी के मांसपेशियों में दर्द है या कमजोरी आने लगा है, जिसके कारण आप डे टू डे एक्टिविटी जैसे वॉशरूम जाना, कपड़े पहनना, नहाना, खाना पीना, उसमें मुश्किलें आती है, पेन हो रही है, तो इसको भी नज़रअंदाज ना करें। चौथा जो इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है स्किन को लेके। अगर आपके चमड़े में, स्किन में बार बार लाल लाल दाने आ रहे हैं, रैशेज आ रहे हैं, उसको भी इग्नोर कभी ना करें। एक्सेसिव हेयर फॉल, अगर आपके बाल बहुत झड़ रहे हैं और एकदम गंजापन जैसा आ रहा है, तो इसे भी कभी इग्नोर ना करें। अगला जो सिम्टम है वो है कि आंखों में रेडनेस होना। बहुत बार Immunity की बीमारियों में देखा गया है कि आपके आंखों में बार बार लाल हो जाता है, दर्द हो जाता है और जो कि कुछ दिनों तक, कुछ हफ्तों तक रहता है, तो इसे भी नज़रअंदाज ना करें। अनएक्सप्लेन्ड किडनी फेलियर या अनएक्सप्लेन्ड बार बार निमोनिया होना, जो कि इन्फेक्शन से नहीं हो रहा है। आप देखोगे कि यंग मेल फीमेल अचानक से किडनी फेल हो गई बिना कोई बीमारी के, अगर या फिर आपके लंग्स में बार बार फेफड़ों में निमोनिया हो रहा है, परसिस्टेंट सूखी खांसी या सांस फूल रहा है जो कि एक्सप्लेन नहीं हो पा रहा है, कि कोई और बीमारी पता नहीं चल पा रहा है, तो हो सकता है ये autoimmune बीमारी के लक्षण हो। Persistent dryness in the mouth और ड्राइनेस इन द आईज, कहने का मतलब मुंह में हमेशा सूखापन रहना, आंखों में हमेशा सूखापन रहना, जिससे लगना कि आंखों में से कुछ चुभ रहा है, हमेशा बार बार आपको प्यास लगेगी, तो ये भी एक autoimmune बीमारी के लक्षण होते हैं। कुछ autoimmune बीमारी देखी जाती है कि चमड़े में टाइटनेस करवाती है, जैसे कि स्किन आपका जो लूज होता है जिसको आप पकड़ सकते हैं वो टाइट हो जाती है, आप पकड़ नहीं पाएंगे, तो स्किन टाइटनेस होना, या फिर आपकी उंगलियों में नीलापन होना, जैसे ही ठंडे का एक्सपोजर होता है, कोल्ड एक्सपोजर होता है और ठंडी लगती है तो आपकी उंगलियां सादा हो जाती है, नीली हो जाती है, तो वो भी एक autoimmune बीमारी के लक्षण हो सकते हैं।
दोस्तों, ये बहुत ही कॉमन ऑटोइम्यून बीमारियों के लक्षण मैंने बताए। अगर ये लक्षण किसी भी मरीज को हो रहा है या आपके फैमिली मेंबर्स में किसी को हो रहा है या आपके किसी दोस्त को हो रहा है तो ज़रूर उन्हें बताएं कि ये बीमारी हो सकती है कि आपको ऑटोइम्यून डिजीज हो। परेशान ना हो और एक Rheumatologist से मिल लें और सजेशन लें कि क्या आपको ऑटोइम्यून डिजीज तो नहीं है। ऑटोइम्यून डिजीज़ का अगर इलाज शुरुआती दौर में अच्छे से किया जाए तो बहुत ही फ़ायदा मिलता है और इस बीमारी को अच्छे से कंट्रोल किया जा सकता है, जिससे आपके दूसरे बॉडी ऑर्गन पे डैमेज ना हो। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो जिसमें मैंने बताया कि ऑटोइम्यून डिजीज़ के लक्षण क्या होते हैं, कैसे उसे जल्द पहचानें, अगर आपको पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें, मेरे इस MEDGRAM चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।